आज हम बात करने वाले हैं Harshvardhan की, जो कि पुष्यभूति डायनेस्टी को बिलोंग करते थे Thanesar की। Harshvardhan 606 से 647 सीई तक इन्होंने रूल किया है इंडिया के एक काफ़ी इम्पॉर्टेंट और बड़े भाग पर। जब सिक्स सेंचुरी के मिडल में गुप्त एम्पायर का एंड हुआ तो छोटे छोटे किंगडम्स जो है उनका भी साथ में राइज हुआ। इसमें से एक थे पुष्यभूतिज ऑफ Thanesar, जो कि फ्यूडेटरीज थे गुप्त एम्पायर के। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है कि दो सोर्सेज है जिनसे हमको पता चलता है Harshvardhan के रेन के बारे में और उनकी history के बारे में। एक तो है हर्षचरित, जो कि Harshvardhan की बायोग्राफी है, जिसको लिखा है बाणभट्ट ने, जो हर्ष के कोर्ट पोएट थे। दूसरा है एक चाइनीज पिलग्रिम ह्वेनसांग का ट्रैवलॉग। दोनों ही इंपॉर्टेंट सोर्सेज हमको बताते हैं कि Harshvardhan के रेन में क्या-क्या चीज़ें हुई जो कि रेलेवेंट है आज भी हमारे लिए। Harshvardhan के पिता थे प्रभाकर वर्धन, जो कि मिड सिक्स सेंचुरी सीई में इनका रेन स्टार्ट हुआ। ये फोर्थ किंग थे हालाँकि इस डायनेस्टी के, पर एक्चुअल फाउंडेशन प्रभाकर वर्धन ने ही रखी थी पुष्यभूति किंगडम की। ये एक ग्रेट मिलिट्री जनरल थे। साथ ही इन्होंने मैरिटल अलायंसेस भी किए मौखरीज के साथ, जब इन्होंने अपनी बेटी राजश्री की शादी मौखरी रूलर ग्रहवर्मन के साथ करी। प्रभाकर वर्धन की डेथ के बाद इनके बड़े बेटे राज्यवर्धन को थ्रोन मिला, पर राज्यवर्धन बहुत ही बेरहमी से मारा गया शशांक, जो कि गौड़ का राजा था, उसके द्वारा। बात करें Harshvardhan की तो 606 सीई में इनको रेन मिला। ये कहा जाता है कि Harshvardhan last great Hindu king रहे हैं इंडिया के। ये ओरिजिनली शैव थे, लेकिन इन्होंने बुद्धिज़्म को भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है और काफ़ी सारे इंडोमेंट्स दिए हैं बुद्धिस्ट को भी, इसीलिए इनको लॉर्ड ऑफ द नॉर्थ भी कहा जाता है। Harshvardhan के समय की बात की जाए तो राज्यवर्धन जो उनके बड़े भाई थे उनको इनिशियली थ्रोन मिला। हालाँकि जब मालवा के रूलर देवगुप्त और शशांक ने मिलकर इनकी बहन राजश्री को इम्प्रिजन कर लिया था और इनकी बहन के पति ग्रहवर्मन जो कि मौखरी रूलर थे उनको मार दिया, तब राज्यवर्धन ने अटैक किया मालवा पर। हालाँकि ये कामयाब रहे देवगुप्त जो कि मालवा का रूलर था उसको मारने में, पर जो शशांक था गौड़ का राजा उसने राज्यवर्धन को मार दिया और इसी समय पर हर्ष को थ्रोन मिला। हर्ष उस समय केवल 16 इयर्स के थे, लेकिन वो बहुत ही ग्रेट वॉरियर और बहुत ही एबल एडमिनिस्ट्रेटर साबित हुए। उन्होंने तुरंत मार्च किया कन्नौज की तरफ, अपनी बहन राजश्री को बचाया जो कि उस समय सती होने वाली थी। अब कन्नौज जो है वो उनकी सोवरेनिटी में आ गया। साथ ही शशांक जो गौड़ का राजा था उसको भी Harshvardhan ने हराया और कोंगोड़ा जो है उड़ीसा में उसके भी पार्ट्स पर अपना कब्जा कर लिया। जो हर्ष थे उनकी मिलिट्री विक्ट्रीज की बात की जाए तो फाइव इंडीज जो इंडीज फाइव इंडीज जो है, जिसमें कि पंजाब, कन्नौज, बंगाल, उड़ीसा, मिथिला को इन्होंने अज्यूम कर लिया। Harshvardhan की रेन की बात करें तो इनकी मिलिट्री विक्ट्रीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फाइव इंडीज या पंजाब, कन्नौज, बंगाल, उड़ीसा और मिथिला, जो कि इम्पोर्टेंट रीजन हुआ करते थे, वहाँ पर भी इन्होंने कंट्रोल कर लिया। साथ ही शिलादित्य टाइटल जो है वो अज्यूम किया, ये वेनसांग की रिकॉर्ड्स में मिलता है। इनकी बात करें तो सिंध में के राजा को भी इन्होंने हराया, वल्लभी किंग ध्रुव सेन सेकंड को भी हराया और ये नौसाई कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन में मिलता है। साथ ही जब ये साउथ की तरफ़ बढ़े तो वेस्टर्न चालुक्यन किंग बादामी के पुलकेशन सेकंड ने इनको नर्मदा के बैंक पर हराया और पुलकेशन सेकंड ने टाइटल अज्यूम किया lord of the entire north. Harsh का एम्पायर लगभग Thanesar, कन्नौज, अहिछत्र, श्रावस्ती और प्रयाग से लेकर मगध और उड़ीसा तक फैला हुआ था। ओरिजिनली कैपिटल Thanesar थी, लेकिन बाद में हर्ष ने इसको कन्नौज में शिफ्ट कर दिया। नर्मदा प्रोबेबली उनके साउथ बाउंड्री बनाती थी उनके एम्पायर की, और ईस्ट के किंग जो कामरूप के किंग थे भास्कर वर्मन और ध्रुव भट्ट ने इनकी ओवरलॉर्डशिप को भी एक्सेप्ट कर लिया था। साथ ही वल्लभी के राजा ने भी ऐसा ही किया था। विंध्या की फॉरेस्ट ट्राइब रेगुलरली हर्ष को ट्रिब्यूट पे करती थी और जब भी उनको ज़रूरत होती थी मिलिट्री सपोर्ट की, उनको विंध्यास की ट्राइब्स के द्वारा सपोर्ट भी किया जाता था। साथ ही कुछ ऐसे सामंत और राजा थे जो हर्ष एरा को मानते थे, जो कि था 606 सीई। हेंस ह्वेनसांग जो है चाइनीज़ ट्रैवलर, उनको कहा जाता है प्रिंस ऑफ ट्रैवलर्स। इनकी बुक है सी यू की। इन्होंने विजिट किया था 629 से लेकर 644 सीई के बीच में इंडिया को, और ये इंडिया के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अकाउंट को भी इन्होंने डिस्क्राइब किया है, जिसमें कन्नौज की प्रॉस्पेरिटी और ब्यूटी को बताया गया है। ह्वेनसांग ने मेंशन किया है एक ग्रेट असेंबली के बारे में जो कन्नौज में हुई थी 643 सीई में, जिसको हिंदुज़्म, जैनिज़्म और बुद्धिज़्म के रिप्रेजेंटेटिव्स ने अटेंड किया था अलॉन्ग विद ह्वेनसांग, जिसमें महायान डिस्कोर्स या डॉक्ट्राइन पर बात हुई थी। इसके अलावा बुद्ध का एक गोल्डन स्टैचू भी बनाया गया था जो कि ह्यूज टावर के साथ बनाया गया था, और ये हर्ष खुद इसकी पूजा करते थे बाद में। साथ ही एक सोलेमन फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया जाता था प्रयाग में हर पाँच सालों में, वो भी हर्ष ऑर्गेनाइज करते थे। और महामोक्ष परिषद को भी ऑर्गेनाइज किया गया था इलाहाबाद या प्रयागराज में ही। और बुद्ध, शिवा और सन की पूजा की गई और कुछ आर्टिकल्स और क्लोथिंग भी इस समय पर डिस्ट्रीब्यूट किए गए थे। अगर बात करें आर्ट्स और लर्निंग की तो हर्ष खुद एक टैलेंटेड किंग था और तीन ड्रामास जो है इन्होंने लिखे हैं, प्रियदर्शिका और रत्नावली, जो कि दोनों ही रोमांटिक कॉमेडीज़ है, और नागनंदा, जो कि एक बोधिसत्व जीमूतवाहन के ऊपर बेस्ड है। साथ ही इन्होंने ग्रामर पर भी कुछ लिखे हैं और दो सूत्र बुक जो है वो भी लिखी है। इनके दो टेक्स्ट जो है मधुबन और भानशेखरा बांसखेड़ा में भी मिलते हैं, जिसमें सिग्नेचर और कैलीग्राफिक स्किल्स के बारे में भी पता चलता है। साथ ही बाण भट्ट ने ये डिस्क्राइब किया है कि ये एक बहुत ही अकम्पलिश्ड फ्लूट प्लेयर भी रहे हैं। इन्होंने एक लार्ज मोनेस्ट्री स्टैब्लिश की थी नालंदा में और बाण भट्ट जो कि ऑथर है हर्षचरित और पार्वती परिणय के, मौर्य जो कि ऑथर है मौर्य शतक के, और एक रिनोन्ड ग्रामेरियन भर्तृहरि जो कि वाक्पदीय के ऑथर रहे हैं, और मतंग दिवाकर को इन्होंने अपने कोर्ट में जगह दी थी। इनके डिप्लोमेटिक रिलेशंस की बात करें तो चाइनीज़ कंटेम्प्ररी यांग एम्परर जो है इनकी थ्री एम्बेसीज हर्ष के कोर्ट में आई थी, जिसमें लास्ट एम्बेसी 647 सीई में आई थी, लेकिन हर्ष तब तक जीवित नहीं थे। हर्ष की डेथ के बाद एक पॉलिटिकल कंफ्यूजन का माहौल बन गया और एट एट्थ सेंचुरी सीई में गुर्जर प्रतिहार और राजपूत का उदय हुआ।